एस्ट्रो गुरु चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम। आइए हम आज बात करते हैं द्वादश भाव पर। बारहवां भाव ज्योतिष में होता क्या है? बारहवां भाव व्यय का है। अब ये व्यय अर्थात खर्चा किस मद में करना होता है, यह जरूरी है देखना, क्योंकि खर्च के प्रकार भी होते हैं। राजसिक खर्च है, तामसिक खर्च है, सात्विक खर्च है। ये सब बातों को जानने के लिए, पूरे सूत्र को समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखना। और हम इस वीडियो को भी दो पार्ट में बनाएंगे। पहला पार्ट है बारहवें घर पे विश्लेषण, क्या-क्या विचार करना चाहिए। दूसरा पार्ट है बारहवें घर में कौन-कौन से ग्रहों के द्वारा मनुष्य के जीवन में खर्च, हानि, लाभ और रोग, बिस्तर सुख, पत्नी का सुख, इन सारे तथ्यों पर चर्चा करेंगे। जो लोग ज्योतिष जानते हैं उनके लिए तो कोई मुश्किल नहीं आएगी समझने में, लेकिन जिन लोगों को ज्योतिष के बारे में ज्ञान नहीं है उनको समझाने के लिए हम बाकायदे हर प्रकार की कुंडली चार्ट दे करके, हर लग्न को दे करके समझाने का प्रयत्न करते हैं। हालांकि बहुत मेहनत का कार्य है, लेकिन फिर भी हम सोचते हैं कि जितना लोगों को हमारे द्वारा कुछ लाभ हो सके तो अच्छा है। अगर आप बाज़ार में जाएंगे, सीखेंगे और बाज़ार से पुस्तक खरीदेंगे तो कौन सी पुस्तक खरीदें ये समझना बड़ा कठिन होगा, और कौन से विषय में जाने ये भी कठिन होगा। तो हमारा ये जो वीडियो का जो चैनल है वो आपको इस मामले में सहायता कर रहा है, तो पूरी सहायता आप क्यों ना लो। जब फ्री में आपको मिल रहा है तो आप पूरी तरह से इसका लाभ लो। तो चलते हैं हम इस बारे में जानते हैं द्वादश भाव। सबसे पहले हम बता दें, आंख, पांव पर प्रभाव द्वादश भाव से देखा जाता है। मोक्ष प्राप्ति होगी या बंधन द्वादश भाव से देखा जाता है। खर्च की स्थिति के बारे में हम आपको बता ही चुके हैं। अब दृष्टि हानि के बारे में पहले चर्चा कर लेते हैं। द्वादश भाव में सूर्य अथवा चंद्रमा का पाप युति अथवा पाप दृष्टि में स्थित होना आंखों की दृष्टि की हानि का कारण बनता है, क्योंकि द्वादश स्थान लेफ्ट आईज यानी कि बाईं आंख है और सूर्य तथा चंद्रमा भी ज्योतियां होने से आंख के प्रतीक हैं। इस सिद्धांत को अन्य संबंधियों पर भी लगाया जा सकता है। किस संबंधी की नेत्र में कमजोरी होगी, शरीर में कमजोरी होगी, माता पिता, बहन भाई। उदाहरण के लिए सूर्य अगर शत्रु राशि में अष्टम स्थान में स्थित हो और शनि मंगल आदि पापी ग्रहों द्वारा सूर्य दृष्ट हो तो पिता की आंख, क्योंकि सूर्य पिता है, पिता की आंख चली जाती है। कारण यह है कि सूर्य पिता के भाव नवम से द्वादश में स्थित होकर तथा पाप प्रभाव में होकर पिता की आंख के लिए हानिकारक तो होगा ही। शुक्र की द्वादश स्थान में स्थिति देखना है यहाँ पर। शुक्र क्या है? भोग प्रधान ग्रह है। ये ग्रह भोग प्रधान जैसे सप्तम और द्वादश, सातवें घर में और बारहवें घर में अगर शुक्र है तो बहुत बढ़िया लाभदायक सिद्ध होगा, क्योंकि हर एक ग्रह तो बारहवें घर में खराब माना गया, लेकिन शुक्र सातवें और बारहवें घर में इतना प्रमुदित रहता, प्रसन्न रहता है कि बस पूछिए मत, इसीलिए भोग प्रधान है। तो शुक्र पर यह नियम बिल्कुल लागू नहीं होता कि वो बारहवें घर में खराब करेगा। जिन कुंडलियों में शुक्र बारहवें घर में स्थित होता है उनकी स्त्रियों की आयु प्रायः अधिक होती है, सुखमय होती है, क्योंकि शुक्र भोग भोगात्मक ग्रह है और द्वादश स्थान भी भोगात्मक है। अगर द्वादशेश द्वादश भाव में हो और शुक्र भी साथ हो तो ये योग बहुत भोग विलास सुख देने वाला योग है। अर्थात इस योग के फलस्वरूप मनुष्य बहुत धनाढ्य तथा सुखी होता है। शुक्र की द्वादश स्थिति के संबंध में चंद्रकला नाड़ी का कहना है कि बे स्थान गते काव्ये नीचांश वर्जिते भाग्याधिपतेन संदृष्टे निधि प्राप्तिर्न संशया। फिर से कह देता हूं, बे स्थान गते काव्ये नीचांशक वर्जिते भाग्याधिपेन संदृष्टे निधि प्राप्तिर्न संशया। अर्थात शुक्र बारहवें स्थान में स्थित हो और नवमेश द्वारा देखा जा रहा हो तो मनुष्य को निधि ट्रेजर की प्राप्ति होती है। भाव यह है कि शुक्र की द्वादश भाव में स्थिति शुभ मानी गई है, अशुभ नहीं मानी गई है। शुक्र के लिए नियम यह है कि जिस भाव में बैठेगा उसको लाभ पहुंचाएगा। अतः यदि सूर्य तथा चंद्र लग्न में हो और शुक्र बारहवें स्थान में हो तो मनुष्य बहुत ज़्यादा समुद्रशाली होता है, भोगी और सुखी तथा सम्माननीय होता है। इन नियम के अनुसार इनका अनुसरण करते हुए हम कह सकते हैं कि जब शुक्र गुरु से बारहवें भाव में बैठता हो तो गुरु को बहुत बल प्राप्त होता है। गुरु धन तथा सुख का कारक ग्रह है। और यह स्पष्ट है कि बदल वही बलि गुरु के कारण वह व्यक्ति बहुत धन प्राप्त करता है। और गुरु की दशा में शुक्र की भुक्ति हो तो यह योग पूर्ण रूप से फलीभूत होता है।
अब शुक्र के बारे में द्वादश स्थान पर पांव इत्यादि की सेहत पर जरा देख लेते हैं। काल पुरुष में द्वादश स्थान पांव का घर, पांव का स्थान है। यदि द्वादश भाव द्वादशेश यानी द्वादश भाव का स्वामी तथा गुरु मीन राशि पर पाप प्रभाव युति अथवा दृष्टि द्वारा पड़ रहा हो तो मनुष्य को पांव में चोट, रोग आदि से कष्ट होता है। यदि यह पाप प्रभाव मंगल का हो और न केवल लग्न से द्वादश भाव व द्वादशेश पर हो बल्कि चंद्र लग्न तथा सूर्य लग्न से भी द्वादशेश पर हो तो मनुष्य का पांव कट जाता है। मैं अक्सर कहा करता हूं कि जिस प्रकार जन्म लग्न कुंडली में लग्न का महत्व होता है, वैसे ही चंद्र लग्न का महत्व और सूर्य लग्न का महत्व समान रूप से एक ही होता है। अब बारहवें घर से कैसे पता करें कि पानी में डूब करके मृत्यु होने का भय कब बनता है? द्वादश स्थान जलीय स्थान है। इस भाव के स्वामी तथा चतुर्थ भाव के स्वामी का प्रभाव युति यानी दोनों की इकट्ठे रहना अथवा दृष्टि पड़ जाए तो जब अष्टम और अष्टमेश पर हो, अन्य किसी प्रकार का भाव ना हो तो मनुष्य की मृत्यु जल में डूबकर होती है। परंतु इतना ध्यान अवश्य रहे कि जब कोई ग्रह द्वादश स्थान में स्थित हो तो फिर द्वादशेश का फल उस ग्रह के अनुरूप ही होता है। उदाहरण के लिए अगर द्वादश स्थान में सूर्य तथा मंगल स्थित हैं और द्वादशेश जो द्वादश भाव का स्वामी है स्वक्षेत्री अष्टमेश के साथ अष्टम भाव में स्थित है तो वहां मृत्यु जल द्वारा न होकर अग्नि द्वारा होगी। समझ लिया आपने? यहां से अतुल धनदायक योग का कैसे देखें? जब द्वादशाधिपति की तृतीय, षष्ठ, अष्टम में स्थिति हो, यानी बारहवें घर का स्वामी छठे घर में बैठा हो, आठवें घर में या तीसरे घर में बैठा हो और उस पर केवल पाप प्रभाव हो, शुभ प्रभाव बिल्कुल ना हो, तो विपरीत राजयोग से समृद्धि होती है, जो बहुत धनदायक योग है। विपरीत राजयोग प्रायः धन कुबेरों की कुंडलियों में पाया जाता है। यहाँ पर हम एक कुंडली आपको देख रहे हैं, दे रहे हैं। यह कुंडली एक करोड़पति की है। यहाँ पर बुध दो अनिष्ट भावों तृतीय तथा द्वादश का स्वामी है। तृतीय और द्वादश का स्वामी है और वो तृतीय से तृतीय यानी पंचम, द्वादश से छठे दोनों बुरी स्थितियां हैं में स्थित होकर तृतीय तथा द्वादश भाव को हानि पहुंचा रहा है। बुध शत्रु राशि में होकर शनि तथा सूर्य से घिरा हुआ तथा मंगल एवं राहु से दृष्ट है। इस पर किसी शुभ ग्रह की दृष्टि नहीं है, अतः यह द्वादश तथा तृतीय भावों के अशुभ फल का नाश करने वाला अर्थात अभाव, दरिद्रता आदि का नाश करने वाला विपरीत राजयोग बनता है। अब जन्म कुंडली में पति पत्नी में प्रेम या पति किसी और स्त्री से जुड़ा है, पत्नी किसी और स्त्री से, पुरुष से जुड़ी है, इसका पता कैसे करें? अगर स्त्री की कुंडली में राहु और षष्ठेश व एकादशेश का योग द्वादश भाव तथा उसके स्वामी से हो तो स्त्री के भोग सुख अदर्स को भी प्राप्त होते हैं, अर्थात उसके पति के साथ शैया सुख बांटने वालों वाली कोई अन्य स्त्री भी होती है। हम ये कहेंगे लड़ाई मत करना आप लोग, पति पत्नी में लड़ाई करने के लिए हम नहीं बता रहे हैं, हम केवल सूत्र की चर्चा कर रहे हैं। गुणों का अति व्यय यानी खर्च द्वादश भाव व्यय तथा अपव्यय यानी वेस्टेज का है। अतः यदि सूर्यादि ग्रह द्वारा द्वादश स्थान में बिना अन्य प्रभाव के पड़े हों तो निज गुणों के अपव्यय अर्थात अतिव्यय को दर्शाते हैं, ज्यादा व्यय को दर्शाते हैं। जैसे सूर्य हो तो मनुष्य स्वार्थ त्यागी दूसरे के हित में लगा हुआ होता है, क्योंकि सूर्य सात्विक ग्रह है। और चंद्रमा हो तो मनुष्यत्व का अपव्यय होता है, अर्थात मनुष्य अधिक संवेदनशील हो जाता है। मंगल अथवा केतु हो तो अपनी शक्ति तथा शारीरिक बल का दूसरों के लिए अत्यधिक प्रयोग करता है। अगर बुध है तो जैसा हम पहले कह चुके हैं कि बिना पूछे उपदेश करने वाला होता है। कई लोग होते हैं ना, बिना पूछे ही कुछ ना कुछ बोलने लगते हैं। यदि गुरु हो तो अपनी सम्मति का दुरुपयोग करता फिरता रहता है। शुक्र हो तो वीर्य शक्ति का अत्यधिक व्यय वाला होता है, हस्तमैथुन इत्यादि करने वाला होता है। आंखों का बहुत प्रयोग करने वाला अर्थात किताब का कीड़ा होता है। यदि शनि अथवा राहु हो तो उत्तेजित होने वाला व स्नायु दबाव में रहने वाला होता है। अब बारहवां घर मोक्ष का किस प्रकार से बनता है वो भी चर्चा कर लेते हैं। यदि लग्नेशों का धर्म स्थानों से संबंध हो, ठीक है, और द्वादश स्थान तथा द्वादशेश पर सात्विक ग्रहों का प्रभाव हो तो मनुष्य को मोक्ष प्राप्त होता है। द्वादश स्थान में राशियों की चर्चा करेंगे, लेकिन अगले वीडियो में करेंगे। यहां से आपको हम पहले ये समझाने का प्रयास करेंगे कि आप समझ पाएं, और जितना समझ पाएं आप कमेंट में हमें ज़रूर बताएं, ताकि हम आने वाले वीडियो में आपके नाम के साथ आपकी चर्चा अवश्य करेंगे। लेते हैं विदा। नमस्कार, प्रणाम, जय श्री कृष्ण।